Hello students, welcome to the PNT coaching classes, learn easily and smartly. तो आज हम पढ़ने वाले हैं class third maths chapter one four digit numbers का नेक्स्ट क्वेश्चन, जिसमें बोला गया है arrangeinascendingorder. तो स्टूडेंट्स, ascending order क्या होता है ये आप पिछली क्लासेस में पढ़ के आए हैं और आपने इसी क्लास में पिछले लेक्चर्स में भी पढ़ा है। फिर भी मैं एक बार आपको बता देती हूँ कि ascending order क्या होता है कि पहले सबसे छोटा नंबर लिखते हैं, उसके बाद उससे बड़ा नंबर लिखते हैं, उसके बाद उससे भी बड़ा नंबर लिखते हैं और लास्ट में सबसे बड़ा नंबर लिखते हैं। ओके स्टूडेंट्स, तो इस टाइप से हमें पहले सबसे छोटा और लास्ट में सबसे बड़ा नंबर लिखना है। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है six thousand four hundred twenty five, next है seven thousand one hundred, next number है six hundred forty nine, next number है six thousand nine hundred twenty four. तो सबसे पहले स्टूडेंट्स, मैंने आपको पिछले लेक्चर्स में भी बताया था कि अगर हमारे पास थ्री डिजिट और फोर डिजिट वाले नंबर्स होते हैं तो जो थ्री डिजिट वाला नंबर होता है वो सबसे छोटा होता है। तो यहाँ पे तीन फोर डिजिट वाले नंबर है और एक थ्री डिजिट वाला नंबर है, तो जो थ्री डिजिट वाला नंबर है वो सबसे छोटा होगा। तो हम सबसे पहले लिखेंगे सिक्स हंड्रेड फोर्टी नाइन। तो अब हमारे पास तीन नंबर्स हैं, एक सिक्स थाउजेंड वाला, एक सेवन थाउजेंड वाला और एक सिक्स थाउजेंड वाला। तो हमारे पास तीन नंबर दिए हुए हैं, दो सिक्स थाउजेंड वाले हैं और एक सेवन थाउजेंड वाला है। तो हमें छोटे वाले को पहचानना है। तो six thousand four hundred twenty five है और six thousand nine hundred twenty four है। तो obviously six thousand four hundred twenty five वाला छोटा होगा और six thousand nine hundred twenty four वाला बड़ा होगा, क्योंकि अगर हम इनका नंबर वाइज कंपैरिजन करेंगे तो यहाँ पे भी सिक्स है, यहाँ पे भी सिक्स है, यहाँ पे फोर है और यहाँ पे नाइन है। तो जो फोर वाला है वो छोटा होगा। तो अब हम लिखेंगे six thousand four hundred twenty five. उसके बाद अब हमारे पास दो नंबर्स बचते हैं, एक है सेवन थाउजेंड वन हंड्रेड और एक है six thousand nine hundred twenty four. तो ऑब्वियसली सिक्स थाउजेंड छोटा होता है और सेवन थाउजेंड बड़ा होता है, तो पहले हम इसको लिखेंगे। ये हो जाएगा six thousand nine hundred twenty four और लास्ट में सबसे बड़ा नंबर हो जाएगा that is seven thousand one hundred. तो इसको हम लिख देंगे सेवन थाउजेंड वन हंड्रेड। तो अब इस क्वेश्चन में कुछ स्टूडेंट्स को कंफ्यूजन होती है कि हमने कौन सा नंबर लिख लिए और कौन सा नंबर बाकी है। तो हम इसको और इजी वे से कैसे सॉल्व कर सकते हैं, जैसे हमने सबसे पहले सिक्स हंड्रेड फोर्टी नाइन लिख लिया तो हम उसको ऐसे पेंसिल से कट कर देंगे कि हम ये नंबर लिख चुके हैं, तो हम इसको फिर से नहीं देखेंगे। अब हमें इन तीनों में से सबसे छोटा ढूंढना है। उसके बाद हमने ये लिखा तो हम इसको भी कट कर देंगे, इन तीनों में से हमने सबसे छोटा नंबर ढूंढ लिया।
उसके बाद अब हमारे पास दो नंबर बचे हैं, तो इन दोनों में से ये छोटा था तो इसको हमने यहाँ पे लिख लिया, तो अब हम इसको भी कट कर देंगे। उसके बाद ये जो लास्ट बचा वो सबसे बड़ा। ओके स्टूडेंट्स, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है two thousand eight hundred ninety two, two thousand nine hundred eighty two, two thousand two hundred ninety eight और two thousand two hundred eighty nine. तो स्टूडेंट्स इसमें सारे ही नंबर फोर डिजिट के हैं और सभी में two thousand, two thousand, two thousand, two thousand है। तो इसमें हम सबसे छोटा नंबर कैसे ढूंढेंगे स्टूडेंट्स? तो हमारे पास यहाँ पे two thousand two hundred and ninety eight दिया हुआ है और two thousand two hundred and eighty nine दिया हुआ है। तो हम इन दोनों को देखते हैं कि यहाँ पे भी टू है, यहाँ पे भी टू है, सेकेंड प्लेस पे भी टू है, सेकेंड प्लेस पे भी टू है, थर्ड प्लेस पे यहाँ नाइन है और यहाँ एट है। तो क्या होगा, एट जो है वो छोटा होता है, तो हम सबसे पहले इस नंबर को लिखेंगे। ठीक है स्टूडेंट्स, तो हम लिखेंगे two thousand two hundred eighty nine. उसके बाद हमने two thousand two hundred eighty nine और two thousand two hundred ninety eight को कंपेयर किया था, तो two thousand two hundred eighty nine पहले आ गया। अब two thousand two hundred ninety eight आएगा। काउंटिंग वाइज ऑर्डर चल रहा है स्टूडेंट्स, two thousand two hundred ninety eight. इसके बाद है two thousand eight hundred ninety two और two thousand nine hundred eighty two. तो यहाँ पे भी टू है, यहाँ पे भी टू है, यहाँ एट है और यहाँ नाइन है, तो पहले हम एट वाला लिखेंगे। तो क्या हो जाएगा two thousand eight hundred ninety two. Okay students, उसके बाद लास्ट में क्या बच गया था ये two thousand nine hundred eighty two, तो इसको लिखेंगे two thousand nine hundred eighty two. तो इसमें भी सेम हमने जो सबसे पहले नंबर लिखा था उसको हम कट कर देंगे, that is two thousand two hundred eighty nine. उसके बाद इन तीनों में से सबसे छोटा ये नंबर था तो इसको भी हम कट कर देंगे अब। उसके बाद इन दोनों में से ये छोटा नंबर था तो इसको भी कट कर देंगे हम। तो इस टाइप से ये ascending order में अरेंज हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है हमारे पास eight thousand three hundred forty one, eight thousand one hundred forty three, eight thousand four hundred thirty one और एट थाउजेंड थ्री हंड्रेड फोर्टीन। तो इनमें सभी के फर्स्ट डिजिट में एट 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 है, तो हमें एट तो देखना नहीं है। उसके बाद वाले नंबर्स हम देखते हैं three four one, three hundred forty one, one hundred forty three, four hundred thirty one और थ्री हंड्रेड फोर्टीन। तो सबसे पहले हमें सबसे छोटा मिल गया वन हंड्रेड फोर्टी थ्री, ये फोर हंड्रेड वाला है, ये थ्री हंड्रेड वाला है और ये भी थ्री हंड्रेड वाला है। तो हम वन हंड्रेड फोर्टी थ्री वाले को सबसे पहले लिखेंगे, that is eight thousand one hundred forty three.
Eight thousand one hundred forty three. उसके बाद अब सेकेंड नंबर, ये थ्री हंड्रेड वाला है, ये फोर हंड्रेड वाला है, ये थ्री हंड्रेड वाला है। ये जो मैं three hundred and four hundred आपको बता रही हूँ स्टूडेंट्स, ये इसके सेकेंड प्लेस की बात हो रही है, क्योंकि फर्स्ट प्लेस पे तो सभी के एट ही है, इसलिए कंपैरिजन नहीं हो पाएगा। तो यहाँ पे थ्री हंड्रेड, यहाँ फोर हंड्रेड है और यहाँ थ्री हंड्रेड है। तो अब हम थ्री थ्री वाले को कंपेयर करते हैं, यहाँ भी थ्री है, यहाँ भी थ्री है, यहाँ पे फोर है और यहाँ पे वन है। तो जो वन है वो छोटा हो जाएगा, तो एट थाउजेंड थ्री हंड्रेड फोर्टीन लिखेंगे अब हम, eight thousand three hundred fourteen. Okay students, उसके बाद ये थ्री हंड्रेड वाला था और ये एक और थ्री हंड्रेड वाला था, तो अब थ्री हंड्रेड और फोर हंड्रेड वाले में से छोटा हो जाएगा ये थ्री हंड्रेड वाला, तो eight thousand three hundred forty one लिखेंगे अब। अब सिर्फ एक ही नंबर बचा है, that is eight thousand four hundred thirty one, eight thousand four hundred thirty one. तो इस टाइप से ये भी ascending order में अरेंज हो गए। तो हमने सबसे पहले लिखा eight thousand one hundred forty three, तो इसको हम हटा देंगे। उसके बाद हमारे पास तीन नंबर बचे थे, तो हमने लिखा eight thousand three hundred fourteen, तो हम इसको भी हटा देंगे। उसके बाद हमने लिखा eight thousand three hundred forty one, हम उसको भी हटा देंगे और ये था सबसे बड़ा number. Okay students, last question देखते हैं। Five thousand five hundred fifty five, five thousand five hundred thirty seven, five thousand seven hundred fifty five, five thousand one hundred fifty five. तो इसमें भी सभी में five thousand, five thousand, five thousand और फाइव थाउजेंड है। तो हम सेकेंड डिजिट से कंपेयर करते हैं। सेकेंड डिजिट पे यहाँ पे फाइव है, यहाँ पे भी फाइव है, यहाँ पे सेवन है और यहाँ पे वन है। तो हम सबसे पहले वन वाले को लिखेंगे, तो वो सबसे छोटा हो जाएगा क्योंकि वन सबसे छोटा होता है। Five thousand one hundred fifty five, five thousand one hundred fifty five. अब हम इसको यहीं पे कट भी कर देते हैं। Five thousand one hundred fifty five ये हो गया। अब हमारे पास तीन नंबर बचे, five thousand five hundred fifty five, five thousand five hundred thirty seven, five thousand seven hundred fifty five. तो यहाँ भी फाइव है, यहाँ भी फाइव है और यहाँ सेवन है। तो अब हमको सेवन वाले को तो देखना नहीं है क्योंकि वो सबसे बड़ा है। तो ये फाइव और फाइव वाले को कंपेयर करेंगे, तो यहाँ पे भी फाइव है, यहाँ पे भी फाइव है, उस, उसके आगे डिजिट में देखते हैं, यहाँ पे फाइव है, यहाँ पे थ्री है। तो जो थ्री वाला है वो छोटा हो जाएगा, तो उसको हम पहले लिखेंगे five thousand five hundred thirty seven. अब हम इसको कट भी कर देते हैं। अब हमारे पास ये सेकंड प्लेस पे फाइव है, यहाँ पे सेवन है, तो फाइव वाला छोटा होगा, उसको लिखेंगे five thousand five hundred fifty five.
इसको भी कट कर देते हैं। अब हमारे पास सिर्फ एक नंबर रह गया है जो है five thousand seven hundred fifty five. इसको लिखेंगे five thousand seven hundred fifty five. Okay students, I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा। अगर आपको हमारी वीडियो से कुछ भी सीखने मिला या नॉलेज मिला तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड वीडियो को लाइक ज़रूर करें। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।